आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे फर्स्ट चैप्टर जो है class 10th का, the pace for living. तो इसका हिंदी होता है जीवन की गति। तो देखिए class 10th का जो हम लोगों का बिहार बोर्ड का जो सिलेबस शुरू हो रहा है, इसमें आज का हम लोगों का ये फर्स्ट वीडियो है। इसमें आज हम लोग सबसे पहले देखेंगे इस सारे एक्सरसाइज का जो हार्ड मीनिंग है ना, उसके हिंदी को देखेंगे। तो देखिए अगर बुक में हिंदी को लिखेंगे ना तो ये थोड़ा गंदा लगेगा देखने में, ठीक है। तो इसलिए हम इसे कॉपी में लिखेंगे जिससे कि आप नोट भी कर सके और आपको बाद में आसानी भी हो। फिर अगले वीडियो में हम लोग इसका पूरा हिंदी बनाएंगे, इस बुक का हिंदी बनाएंगे। तो अगर आप इस बुक का हिंदी देखना चाहते हैं तो चैनल को अभी शेयर और सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर दें, जिससे कि जब हिंदी आए तो आप देख सके। तो चलिए बुक को साइड में रखते हैं और मीनिंग को मीनिंग का हम लोग हिंदी लिखेंगे इस पे, ठीक है। तो आप इसे नोट कर सकते हैं, जिससे कि आपको ये क्या, जब इस चैप्टर का हिंदी पढ़ाएंगे ना तो उस टाइम आपको बहुत ही ये आसानी होगी। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट नंबर से मीनिंग, नोवेलिस्ट। तो देखिए नोवेलिस्ट मीन्स होता है ना वैसे व्यक्ति जिन्हें नोबेल पुरस्कार प्राप्त हो, यानी नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले। इसके जो राइटर है ना, तो Rc hutchinson जो है उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है, तो इसलिए उन्हें नोवेलिस्ट बोला जाता है। एक्सहिबिस्ट यानी प्रदर्शनिक। अब आगे हम लोग देखते हैं एक्सेप्शनल मतलब असाधारण। फिर आगे फ्लेयर, फ्लेयर मीन्स स्वभाव। फिर आगे हम लोग देखते हैं टचिंग, टचिंग का हिंदी होता है मार्मिक। सेंसिटिव, संवेदनशील। सेंसिटिव के बाद हम लोग आगे देखते हैं इशू, इशू का मतलब होता है समस्या। फिर आगे हम लोग चलते हैं कंटेम्पोररी। कंटेम्पररी का इसका मतलब होता है समकालीन। समकालीन का मतलब उसी समय में, ठीक है। यानी जैसे मान लीजिए कि अकबर के समय में बीरबल हुआ करता था, तो अकबर बीरबल का क्या था, समकालीन, यानी एक ही समय में दोनों हुआ करता था। अब चलते हैं आगे कॉन्ट्रेडिक्शंस, इसका मतलब होता है विरोधाभासी। अब देखिए कॉन्ट्राडिक्शंस के बाद पैराडॉक्सेस, तो इसका भी मतलब होता है विरोधाभास। फिर आगे हम लोग चलते हैं पेस। पेस का मतलब होता है गति। फिर आगे चलते हैं पेस के बाद नेक्स्ट में मूवमेंट। मूवमेंट का भी होता है गति। फिर आगे हम लोग चलते हैं कॉर्न मर्चेंट। तो देखिए कॉर्न का मतलब होता है अनाज यानी मक्का, और मर्चेंट का मतलब व्यापारी यानी मक्का का व्यापारी। यानी इसमें जो व्यक्ति जो चीफ कैरेक्टर है ना, वो एक मक्का का व्यापारी है। फिर आगे हम लोग देखते हैं चीफ। चीफ का मतलब प्रमुख या मुख्य। फिर आगे हम लोग चलते हैं कैरेक्टर। कैरेक्टर का मतलब चरित्र। फिर आगे हम लोग चलते हैं एंजाइटी। एंजाइटी का मतलब दुख, चिंता। Dicky, D I C K Y, dicky means होता है घोरी। तो देखिए अगर आप इसका फेयर बनाना चाहते हैं तो आराम से इसको देख के उतार लीजिए कॉपी में, आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आप खुद से भी बैठ के इंग्लिश का हिंदी आसानी से कर सकते हैं। फिर आगे हम लोग चलते हैं नोशन। नोशन का मतलब होता है धारणा। फिर नोशन के बाद हम लोग चलते हैं डिस्पेयर।
तो डिस्पेयर का हिंदी होता है निराशा। डिस्पेयर के बाद आगे हम लोग देखते हैं इंचैंटिंग। इंचैंटिंग का मतलब होता है कारामती। कंप्लेंट शिकायत, कंप्लेंट का मतलब शिकायत। फिर आगे हम लोग चलते हैं कंप्लेंट के बाद gloriously, G L O R I O U S L Y, gloriously means महाप्रतापी। Gloriously के बाद इररिलीवेंट, इसका मतलब अप्रासंगिक। इररिलीवेंट के बाद हम लोग चलते हैं सिचुएशन मीन्स स्थिति। सिचुएशन मीन्स स्थिति। इसके बाद इलस्ट्रेशन, इलस्ट्रेशन का मतलब चित्रण। तो देखिए ये पेज हम लोगों का कंप्लीट हो चुका है पूरा। देखिए अब चलते हैं क्या नेक्स्ट पेज पे। वो दीवानी को थोड़ा साइड में करिए क्योंकि पेज के नीचे वाले में था, कोई बात नहीं, आप अपने पे भी फोकस करिए। इलस्ट्रेशन तक हो चुका था ना, देख लेते हैं एक मिनट। हाँ सही है। अब इलस्ट्रेशन के बाद हम लोग चलते हैं आगे अप्रोचेस। अप्रोचेस का मतलब दृष्टिकोण या पहुंच। फिर आगे हम लोग देखते हैं डिसलाइक। तो देखिए आप यूट्यूब पे भी ये देखते होंगे डिसलाइक लिखा हुआ होता होगा, मतलब नापसंद। लाइक का मतलब पसंद और पसंद का ऑपोजिट डिसलाइक, नापसंद। फिर आगे हम लोग चलते हैं रैपिड। रैपिड का मतलब तेज। फिर आगे देखते हैं एडोर मिस प्यार, एडोरेबल मिस प्यारा, ठीक है। हर्न उछालना, ठीक है। फिर हर्न के बाद हम लोग चलते हैं एक्सपीरियंस।
एक्सपीरियंस का मतलब अनुभव। एडमिट, एडमिट का मतलब स्वीकार करना। एडमिट के बाद सुपरफिशियल, सुपरफिशियल का मतलब सतही। सुपरफिशियल के बाद ड्रामा, ड्रामा का ड्रामा भी लिख सकते हैं या नाटक, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं ड्रामा के बाद नेक्स्ट एक्साइटमेंट, उत्साह। एक्साइटमेंट के बाद एंसेस्टर्स, पूर्वज। ग्रेटफुली, आभार। ग्रेटफुली का मतलब इसके बाद मेंटल। तो देखिए जिस तरह से फिजिकली मतलब होता है शारीरिक, उसी तरह मेंटल मीन्स मानसिक, यानी दिमाग की कंडीशन, माइंड ब्रेन कंडीशन, ठीक है। एक्टिविटीज, गतिविधियाँ। एक्टिविटीज के बाद प्री प्रीजुडिस मीन्स पक्षपात। प्रीजुडिस के बाद ट्राइब, ट्राइब का मतलब जनजाति। ट्राइब के बाद डिवास्टेटिंग, डिवास्टेटिंग का मतलब विनाशकारी। फिर आगे हम लोग चलते हैं डिवास्टेटिंग के बाद गारंटीड का मतलब गारंटी। फिर नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं because. देखिए ये तो नॉर्मल मीनिंग है, because का मतलब क्योंकि। इसमें आपको पूरा मीनिंग देख लेने के बाद है ना, अगर आप हिंदी से इंग्लिश सॉरी इंग्लिश से हिंदी करना जानते हैं तो आप इस बुक का इंग्लिश का हिंदी करके देख सकते हैं, थोड़ा बहुत आसानी तो ज़रूर होगी। टेरिबली मीन्स भयंकर।
हैंडीकैप्ड, हैंडीकैप्ड मीन्स अपाहिज या विकलांग। प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल का मतलब व्यवहारिक। प्रैक्टिकल के बाद आगे हम लोग देखते हैं इंजॉयमेंट। इंजॉयमेंट मतलब आनंद। ठीक है, तो देखिए फिर आगे हम लोग चलते हैं हॉपनेस। अब हम लोग क्या लगभग इस चैप्टर के अंतिम में पहुंचने वाले हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो, आपको ये मीनिंग यूजफुल लग रही हो, तो आप वीडियो को एक लाइक अवश्य दें और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आगे हम लोग चलते हैं इनलाइटमेंट, ज्ञान। विस्पर, विस्पर मीन्स फुसफुसाना। फिर आगे हम लोग देखते हैं विस्पर के बाद पेशेंट्स, पेशेंट्स के sorry P A T I E N T S, patients means रोगी या मरीज। फिर आगे हम लोग देखते हैं पेशेंट के बाद ब्लॉन्ड। ब्लॉन्ड का मतलब होता है गोरा और इसका उल्टा होता है ब्रूनेट मीन्स श्यामला यानी काला। फिर आगे हम लोग चलते हैं अनदर। अनदर का मतलब दूसरा। चांस अवसर या मौका। फिर आगे हम लोग देखते हैं वर्ल्ड। वर्ल्ड मीन्स दुनिया, संसार या विश्व, कुछ भी लिख सकते हैं। स्ट्रीट गली। स्ट्रीट के बाद ट्रेंड। ट्रेंड का मतलब प्रशिक्षित। प्रूव्स मीन्स सत्यापित। तो देखिए जो हम लोगों का फर्स्ट चैप्टर का मीनिंग था वो क्या हो चुका, the end. आप इसका फेर बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक अवश्य करें। और इसी तरह के class 10th का तैयारी करने के लिए या किसी भी क्लास का इंग्लिश का तैयारी करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहे। आपको इसमें क्लास शुरू से यानी नर्सरी, एल के जी, यू के जी का भी इसमें वहाँ से लेके वन से लेके आपको इंटर और आगे कंपटीशन की भी तैयारी करवाई जाएगी। वो तो अभी शुरुआत है, तो धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। आप देख सकते हैं कि शॉर्ट्स में वर्ब फॉर्म्स, अब साइनो आने वाला है, फिर एंटो आएगा, फिर ग्रामर, सभी साथ में सबका तैयारी होगा। ग्रामर, ट्रांसलेशन, बुक और इंग्लिश का सारी तैयारी इसमें करवाई जाएगी आपको। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद। जय हिंद।